Good morning students, I'm going to teach you today noun in a magical way. आज हम noun को एक अलग ही लेवल से, एक अलग ही तरीके से पढ़ेंगे। बहुत इजी और आसानी से आपको पढ़ाया जाएगा, सबको समझ आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हर क्षेत्र के अलग-अलग वैज्ञानिक पाए जाते हैं। ठीक उसी प्रकार भाषा के क्षेत्र के वैज्ञानिकों को लिंग्विस्ट कहा जाता है। वैज्ञानिक चीज़ों को अपने तरीके से नाम देते हैं। जैसे हम बोलते हैं पानी, अंग्रेजी में बोला जाता है वाटर, लेकिन वैज्ञानिक बोलते हैं एच टू ओ। हम बोलते हैं मानव, अंग्रेजी में बोला जाता है ह्यूमन, लेकिन वे बोलते हैं होमोसेपियंस। हम बोलते हैं मेंढक, अंग्रेजी में बोला जाता है फ्रॉग, और वे बोलते हैं राना टिग्रीना। इस तरीके से बहुत सारे नाम हैं। मीन्स कहने का ये है कि वैज्ञानिकों की अपनी एक अलग दुनिया होती है, अलग डिक्शनरी होती है। ठीक इसी प्रकार टेंस, noun, एडजेक्टिव, वर्ब, ये सारे के सारे जो है भाषा के वैज्ञानिकों द्वारा बनाए गए शब्द हैं। जिस तरीके से जानवरों को वैज्ञानिक को जूलॉजिस्ट कहा जाता है, बायोलॉजी के वैज्ञानिक को बायोलॉजिस्ट कहा जाता है, केमिस्ट्री के वैज्ञानिक को केमिस्ट्रियन कहा जाता है, ठीक उसी प्रकार वैज्ञानिक जो भाषा के वैज्ञानिक होते हैं उन्होंने नाम दिया है noun. जिस तरीके से हम नेम बोलते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में नाम बोलते हैं, वैज्ञानिक बोलते हैं noun. इसी प्रकार भाषा के वैज्ञानिकों ने अपनी तरफ से नाम दिया है noun. वास्तव में noun कोई अंग्रेजी का शब्द नहीं है, ये वैज्ञानिक शब्द है। हम नाम बोलते हैं, अंग्रेजी में नेम बोला जाता है और वैज्ञानिक noun बोलते हैं। तो सिंपली आप समझ जाइए कि नाम को ही noun कहते हैं। अगर कोई आपसे पूछने लगे what is your noun, तो कंफ्यूज मत हो जाना कि मेरा भी कोई noun है। जी हाँ, नेम को ही noun कहते हैं। तो noun is equal to name means what is your name पूछ रहा है वो। तो भाषा के जो वैज्ञानिक है उन्होंने इसे पांच भागों में डिवाइड किया हुआ है। तो there are five types of noun. ठीक है, नंबर फर्स्ट होता है proper noun, second common noun, third collective noun, fourth material noun और फिफ्थ होता है आपका एब्स्ट्रैक्ट noun. ठीक है, अब वन बाय वन हम देखते हैं। फर्स्ट है प्रॉपर noun, मीन्स व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान को उसके नाम से पुकारना ही प्रॉपर noun के अंतर्गत आता है। जैसे हम कहें सानी, अंकित, आसिफ, राहुल, प्रयास और बहुत सारे, चांदनी चौक, ठीक है, और गंगा, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, ईटीसी। सेकंड है आपका कॉमन Noun, मीन्स जो सब में कॉमन हो। सिंपली आप कह सकते हो किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को उसके नाम से ना पुकार कर उसकी कैटेगरी से पुकारना। जैसे हमने क्लास में एंटर किया और बोला लड़का, तो आपको पता लगा है कि कौन लड़का है? नहीं समझ आया, लेकिन आपको ये पता लग गया कि हाँ लड़कों के बारे में बात हो रही है, गर्ल्स के बारे में बात नहीं हो रही है। तो एक कैटेगरी को डिफाइन कर दिया आपने, तो वो कॉमन Noun के अंदर आएगा। लेकिन अगर मैं बोलता कि कल्लू, तो वो प्रॉपर Noun हो जाता, बिल्लो वो प्रॉपर Noun हो जाता, क्योंकि वो उसका स्पेसिफिक नाम है। ठीक है, बात समझ आ रही है। इसी तरीके से son, brother, actor, heroine, mobile, ये सब आपके जो हैं कॉमन Noun के अंदर आएंगे। नेक्स्ट आपका नंबर तीन पर आता है कलेक्टिव Noun. कलेक्ट करना, कलेक्ट से ही पता लगता है मीन्स समूह की बात हो रही है, जहां एक से अधिक के बारे में बात होती है। जैसे हम कहें टीम, ठीक है, जैसे हम कहें क्लास, जैसे हम कहें कहे ग्रुप, जैसे हम कहें बेबी, जैसे हम कहें फैमिली। अब आप कहोगे सर फैमिली में दो भी होते हैं, तीन भी होते हैं, तो छोटी फैमिली अच्छी है, वो भी हमारा कलेक्टिव Noun के अंदर ही आता है, फैमिली भी, ठीक है, चाहे वहाँ पे दो हो या दस बारह हो। समझ आ रहा है आपको? नेक्स्ट देखिए मटीरियल Noun, कच्चे माल या धातु से कोई नया पदार्थ बनाना, ठीक है, सिंपली हम बोल सकते हैं पदार्थवाचक संज्ञा, जैसे गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज, इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन आपके होते हैं। प्रैक्टिकली थोड़ा सा आपको समझाना चाहूँगा। जैसे छोटू के पापा की पैंट थी और वो काट कर छोटू की बना दी, ठीक है, तो वो ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, मीन्स पहले पापा की थी, अब छोटू के काम आ गई, तो वो भी आपके <laughs> मटेरियल Noun के अंदर आ जाएगा। इसी तरीके से दूध को हम जमाते हैं और दही बन जाती है, वो आपका मटेरियल Noun के अंदर। प्लास्टिक की चीज़ें भी आपकी मटेरियल Noun के अंदर आएगी। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि कोई बाल्टी वगैरह होती है और उसमें पहले पानी पीने का आता है, लेकिन जब वो ख़राब होने लगती है फिर उसको गार्बेज यानी कूड़ेदान बना दिया जाता है। ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट घर पर होते रहते हैं, आप सारे जानते हो। Last and final number fifth आपका आता है एब्स्ट्रैक्ट Noun. एब्स्ट्रैक्ट Noun भाववाचक संज्ञा, सिंपली आप कह सकते हो हमारे सॉफ्टवेयर, ठीक है, हमारे सॉफ्टवेयर जैसे हंगर भूख, थ्रस्ट प्यास, और आपका लव प्रेम, जेलस ईर्ष्या, और बहुत सारे।
ठीक है, तो ये थी आपकी noun और उनकी कैटेगरीज। अब मैं आपके सामने कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ, इनको देखिए ध्यान से ज़रा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब मैं आपके सामने एक एक्सरसाइज दे रहा हूँ, इसमें आप टाइप ऑफ noun छाटिए। फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक take care, see you soon with a new video. Thank you.